चलिए, तो हम लोग बात कर रहे थे आपके NCERT Books के बारे में। इसमें आप लोग कक्षा ग्यारहवीं की आपकी राजनीतिक सिद्धांत पर चर्चा कर रहे हैं। इससे पहले आपकी कक्षा छठवीं से लेकर कक्षा दसवीं तक की सभी कवर करवा चुकी हैं और एक तरह से उनकी पी डी एफ जो है वो टेलीग्राम पर डाल दी गई है, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लीजिए और अपने आप से भी पढ़ सकते हैं। आपको किसी की मदद की ज़रूरत नहीं है। इसमें इतने साधारण शब्दों में लिखी गई है कि आप आसानी से समझ आ सकती है आपको। बस आपको क्या करना है, बड़े धैर्य के साथ एक से दो बार आप लोगों को पढ़ लेना है। उसके बाद आप लोग स्पेशल बुक्स पढ़ते रहिए, जैसे आप पॉलिटी की ले लीजिए, इसमें आप लोग NCERT पढ़ लीजिए, उसके बाद एम लक्ष्मीकांत पढ़ लीजिए, हो गया आपका उद्धार। इतना ही आपको करना है। और आपकी समस्या बस इतनी थी कि कौन सी NCERT पढ़ना है, कहाँ मिलेंगी ये लोग, तो ये सभी आपकी समस्या का समाधान कर दिया गया है। पी डी एफ सभी की टेलीग्राम पर डाल दी गई है, वहां भी आप लोग देखते रहिएगा। इसमें हम लोग अभी तक आपके नौ चैप्टर खत्म कर चुके हैं और आज बात करेंगे हम लोग विकास के बारे में। और मुझे नहीं लगता है कि अब भी आपको बताने की जरूरत है कि अगर आप सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं और आप स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं तो कितना महत्वपूर्ण स्थान रखता है ये NCERT. वैसे भी आप अगर भारत में रह रहे हैं तो मुझे लगता है कि इनके बारे में जान लेना चाहिए। परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण नहीं है, वैसे भी सामान्य जानकारी के लिए भी जरूरी है। अब आपने देखा होगा दो हज़ार चौदह से जब नई सरकार बनी तो उसने एक बड़ा विकास नाम दिया, ये आप चर्चा में काफी शब्द आ चुका, तो आपको मालूम तो होना चाहिए कि विकास की आखिर परिभाषा क्या रखी जाए। अगर आपको लगता है कि जल, बिजली, सड़क यही विकास है तो एक तरह से आपको विकसित देशों की सूची में जा खड़ा होना चाहिए था। आप देखते हैं सऊदी अरब में तो है ना, वहां तो आपको देखने को मिलेगा कि सड़क की वी आई पी सुविधा है, शिक्षा की वी आई पी सुविधा है, बहुत सारी सुविधाएं हैं, फिर भी वो विकसित देशों की सूची में नहीं खड़ा हुआ है। तो एक तरह से आप कहिए कि आप मैंने चोरी की और मैं जाकर जनता के सामने कहूं कि मैं चोर हूं, यानी कि आप सोचिए कि नेताओं की नाकामी है अगर आपको लगता है कि अभी भी सड़क, बिजली इस तरह के मुद्दे उठाने की बात करनी पड़ रही हो तो हमें इससे बहुत पहले निकल जाना चाहिए था। गरीबी हटाने की बात की जा रही तो अभी भी वो पिछड़े हुए हैं, उन्हीं के एक तरह से शर्म भी वाली बात है। और विकास का मतलब आर्थिक विकास भी हो सकता है, सामाजिक विकास हो सकता है। आप समझिए उन्नीस सौ सैंतालीस में भले ही आपको आजादी मिल चुकी थी, किन से मिल चुकी थी? अंग्रेजों से। निम्न तबके के लोगों को आजादी उस समय नहीं मिली, उन्हें प्रक्रिया एक तरह से आपकी शुरू होती है, प्रोसेस होती है उन्नीस सौ सैंतालीस से और आज तक शुरू हो रहती है। गरीबों के लिए हो, फिर चाहे महिलाओं की स्थिति के लिए हो, या फिर किसी भी के साथ भेदभाव कुछ होता हो, तो उन्हें आजादी देने की बात की गई थी।
अलग बात हमारे नेताओं की छोड़िए आप लोग, उनकी अपनी वोट बैंक रहती है, उन्हें अपनी रोटी सेंकने से मतलब रहती है। आपकी भलाई के लिए ना तो वो कुछ हैं और ना ही कर सकते हैं। इसका उदाहरण आपने लॉकडाउन के टाइम देख भी लिया है, जनता किस तरह से त्रासदी झेल रही थी और वो जाके रामायण और महाभारत भारत देख रहे थे। आपसे ही पूछता हूँ, क्या भगवान श्री राम होते और इस तरह की आपदा होती जनता के सामने तो क्या वो घर में इस तरह के कार्यक्रम देख रहे होते? कभी नहीं। और मैं इतना भी मानता हूँ कि अगर सच में भगवान होते हैं तो कभी वो माफ नहीं करेंगे इन लोगों को। एक तरफ तुम राम राज्य देख रहे हो, दूसरी तरफ आप देख रहे हैं रावण राज्य फैला हुआ है। खैर छोड़िए, इन पर हमारी ही गलती है, हम ही तो करते हैं। हम देखिए अभी लोकसभा विधानसभा में आप देखिए आधे से अधिक लोग वो मिलेंगे जो बलात्कारी हैं या डकैत हैं या हत्यारे हैं, तो उनसे उम्मीद क्या कर, की जा सकती है? वो अपना ही घर तो भरेंगे, तुम्हारा थोड़ी भरेंगे। और मुझे लगता है कि आप, आप अपने अपने बच्चों के नाम विकास रख लेना चाहिए। जब भी कोई नेता आता है आपके क्षेत्र में वो कहेगा विकास करूंगा, तो कहना हो गया विकास तो यहाँ घर में पहले से ही। ठीक है, चलिए इसके बारे में जान लेते हैं आखिर होता क्या है, और आपके सिविल सर्विस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण भी रहता है। नेताओं की छोड़िए, उनकी तो यही काम भी है, वो करते रहेंगे। इस अध्याय में हम विकास की सामान्य समझ में चर्चा शुरू करेंगे और देखेंगे कि विकास की इस समझ में क्या समस्याएं पेश की हैं, और बाद वाले खंडों में हम उन तरीकों को खोजेंगे जिनमें इन समस्याओं को हल किया जा सकता है। हम विकास के बारे में सोचने के कुछ वैकल्पिक तरीकों पर भी चर्चा करेंगे। इस अध्याय से गुजरने के बाद आप पता करें, आपको चलेगा विकास पथ के अर्थ की व्याख्या आपको मालूम चल जाएगी। विकास के पिछले मॉडलों की उपलब्धियों और समस्याओं पर भी आपको काफी ज्ञान हो जाएगा। विकास के जो वैकल्पिक मॉडल पेश किए गए हैं उनमें से कुछ पर चर्चा भी करेंगे हम लोग इस पर। ठीक है, सबसे पहले चलते हैं हम लोग भूमिका। एक तरह से आपकी ये बुक्स हैं जो कक्षा ग्यारहवीं की, यहाँ से मुझे लगता है कि आंसर राइटिंग का रूप दे दिया है इन्होंने। आप देखते होंगे जब आंसर लिखते हैं उसमें भूमिका लिखते हैं, फिर बीच में आप लोग उसका पक्ष लेते हैं, विपक्ष लेते हैं, फिर आप देखते हैं नीचे आप लोग सबसे पहले सबसे नीचे निष्कर्ष देते हैं, यानी कि मूल्यांकन करते हैं। वही इसमें भी देखा जा रहा है। मान लें कि एक विद्यालय में एक विद्यालय में प्रत्येक कक्षा की ओर से पाठ्यक्रम पाठ्यक्रम से इतर गतिविधि के तौर पर वार्षिक पत्रिका निकलती है। एक कक्षा में शिक्षक पिछले साल की पत्रिका को आदर्श मानता है और उसके अनुसार इस साल की पत्रिका की योजना बनाता है और इसमें कोई कौन से विषय, आलेख, कविता आदि होनी चाहिए। इसके बाद वह विषयों का विभाजन कर विभिन्न छात्रों में लिखने के लिए विषय और जिम्मेदारियों का बंटवारा करता है। ऐसे में यह भी संभव है कि क्रिकेट में रुचि रखने वाले छात्रों को छात्रा को कोई अन्य विषय मिल जाए जिसे क्रिकेट में का जिम्मा दिया जाए, वह वास्तव में नाटक लिखने को उत्सुक हो। यह भी संभव है कि इस योजना के तहत तीन छात्र मिलकर कार्टूनों की एक श्रृंखला तैयार करना चाहते हो, मगर पाएं कि उन्हें अलग अलग समूह में रख दिया गया हो।
हालांकि एक अन्य कक्षा में छात्रों के बीच पत्रिका की विषय वस्तु को लेकर बहस होती है, वहां अनेक सहमतियां होती हैं, लेकिन आखिर में सारे वाद विवाद के बाद एक कार्यक्रम होता है जिस पर हर कोई सहमत होता है। आपकी राय में कौन सी कक्षा ऐसी पत्रिका निकाल पाएगी जिसमें छात्रों की अपनी विशिष्ट रुचि सर्वोत्तम संभव तरीके से साकार होगी? पहली कक्षा शायद अच्छा दिखने वाली पत्रिका तैयार करे, पर क्या उसकी विषय वस्तु रोचक होगी? क्या जो व्यक्ति क्रिकेट पर लिखना चाहता था उतने ही उत्साह के साथ दिए गए विषय पर लिख पाएगा? कौन सी पत्रिका अनूठी मानी जाएगी और कौन सी आदर्श? कौन सी कक्षा महसूस करेगी कि पत्रिका में काम करना रोचक था और कौन कौन इसे महज रोजमर्रा के काम की तरह करेगी? आप सोचिए, जहां आपको स्वतंत्रता रहेगी एक तरह से आपको अपने विषय पर चर्चा करने की, आपको छूट हो, आपको जो भी निबंध लिखना है, मान लीजिए एक तरह से यूपीपीएस UPSC में आपका इस तरह से एक निबंध आए कि आपको अपनी मर्जी से लिखना है, तो आप बड़े खुश हो जाएंगे, आप किसी पर भी लिख देंगे, ठीक है। तो इसे भी कक्षा की तरह आप समझिए, लेकिन यहाँ थोड़ा परिप्रेक्ष्य बदल जाता है। यहाँ क्या है कि शिक्षक की मर्जी की बात की जा रही है और बच्चों की मर्जी की। अब बच्चे का इंटरेस्ट है क्या है, आजकल आप देखते हैं पिता मा, माता पिता का, वो चाहते हैं हमारा बेटा ये काम करे, ये बने, लेकिन बेटे का उसमें रुचि ही नहीं होती है और इसी का परिणाम होता है कि आगे उसे भुगतना पड़ता है। तो कम से कम इतना देख लीजिए अपने बच्चों का कि उन्हें क्या पसंद है, क्या करना चाह रहे हैं। वो डॉक्टर बनना चाह रहे हैं, आप इंजीनियर में धकेल दे रहे हैं, समझ रहे हैं। किसी समाज के विका, लिए विकास से जुड़ी बातें तय करना वैसा ही है जैसा छात्रों के लिए तय करना है कि किस तरह तरह की पत्रिका चाहते हैं और उन्हें पत्रिका पर कैसे काम करना चाहिए। हम या तो किसी दूसरे देश में इस्तेमाल किए गए मॉडल का यांत्रिक रूप से अनुसरण कर सकते हैं या फिर पूरे समाज की भलाई और विकास परियोजनाओं से पर परियोजनाओं से पर प्रभावित लोगों के अधिकारों को ध्यान में रखते हुए योजना बना सकते हैं। नेतागण लोगों के विरोध की परवाह न करते हुए विकास परियोजनाओं को पूरा करने का निर्णय कर सकते हैं या फिर वे लोगों को वे लोगों को साथ लेते हुए लोकतांत्रिक तरीके से काम आगे बढ़ सकते हैं। अब आप देखिए, एक तरह से ये कहना है कि लोकतंत्र का मतलब होता है कि सबका मिलजुल कर काम करना, सबको अपने अपने सम्मान से, आत्मसम्मान से जीने की एक तरह से अधिकार होना, ठीक है। विकास शब्द की अगर हम लोग अपने व्यापकतम अर्थ में देखें तो उन्नति, प्रगति, कल्याण और बेहतर जीवन की अभिलाषा के विचार का वाहक है। और जब भी विकास शब्द आपके दिमाग में आता होगा तो कि उसने विकास कर लिया, उसने तरक्की कर ली, उसने उन्नति कर ली, तो वो आर्थिक उन्नति भी हो सकती है, सामाजिक उन्नति भी हो सकती है। समझ रहे हैं आप लोग? एक तरह से वैकल्पिक ये शब्द है इसके विकास की। कोई समाज विकास के बारे में अपनी समझ के द्वारा यह स्पष्ट करता है कि समाज के लिए समग्र रूप से उसकी दृष्टि क्या है और उसे प्राप्त करने का बेहतर तरीका क्या है। हालांकि विकास शब्द का प्रयोग प्रायः आर्थिक विकास की दर में वृद्धि और समाज का आधुनिकीकरण जैसे संकीर्ण अर्थों में भी होता रहता है। ये दो काफी चर्चा में रहते हैं, एक आर्थिक विकास कि हमारे देश की क्या आर्थिक विकास, कितना आर्थिक, वैसे व्यक्ति के परिप्रेक्ष्य में भी आप देखते हैं कि उसकी आर्थिक स्थिति अच्छी हो चुकी है, उठ चुका है, आर्थिक विकास कर चुका है। या फिर समाज के बारे में देखते हैं आप लोग कि समाज का आधुनिकीकरण हो चुका है, समाज विकास कर चुका है, उसका परिवार विकास कर चुका है। इस तरह के शब्द भी आपको देखने को मिलते हैं। दुर्भाग्य से विकास को आमतौर पर पहले से निर्धारित लक्ष्यों या फिर बांध या उद्योग अस्पताल जैसी परियोजनाओं को पूरा करने से जोड़कर देखा जाता है। विकास का काम समाज के व्यापक नजरिए के अनुसार नहीं होता है। इस प्रक्रिया में समाज के कुछ हिस्से लाभान्वित होते हैं, जबकि बाकी लोगों को अपने घर, जमीन, जीवन शैली को बिना किसी भरपाई के खोना पड़ सकता है। सरदार सरोवर बांध के बारे में आपने सुना होगा और आपने सुना होगा कई बांध बनते हैं आपके, उसमें क्या रहता है कि उसमें आप सोचिए कि कई लोग तो उससे लाभान्वित हो जाते हैं और दूसरी तरफ आप देखते हैं कि कई लोग वहां से मतलब हटा दिए जाते हैं। ना तो उन्हें अच्छा कोई मुआवजा दिया जाता है, ना ही रहने के लिए कोई वैकल्पिक व्यवस्था की जाती है। तो इससे एक एक समूह एक तरह से लाभान्वित भी हो रहा है, दूसरी तरफ आप देखेंगे तो वो इससे मतलब उस उन्हें परेशानी भी हो रही है। क्या विकास के क्रम में लोगों के अधिकारों का सम्मान किया गया है? क्या विकास के लाभ और बोझ का उचित वितरण हुआ है? या फिर विकास की प्राथमिकताओं के बारे में फैसले लोकतांत्रिक तरीके से लिए गए हैं? ऐसे मुद्दे पर अनेक देशों में उठाए जा रहे हैं और इसलिए विकास अच्छा खासा विवाद का विषय बन गया है। विभिन्न देशों के द्वारा अपनाए गए विकास के मॉडल बहस और आलोचना के विषय बन गए हैं और वैकल्पिक मॉडल पेश किए जा रहे हैं। ऐसी परिस्थिति में विकास की व्यापक समझ एक ऐसे मानक की भूमिका निभा सकते हैं और जिससे किसी देश में विकास के अनुभव को जांचा जा सकता है। अगर हम बात करें विकास के सामने विकास की चुनौतियों की बात करें, और ये याद रखिए हमारे जब से मानव ने एक तरह से धरती पर आना यानी कि जन्म लिया तभी से वो विकास कर रहा है। आर्थिक विकास की बात कर लीजिए, फिर चाहे सामाजिक विकास की बात कर लीजिए। आर्थिक विकास में आप देखते थे कि पहले आप किस स्थिति में थे, आज किस स्थिति स्थिति में पहुंच चुके, आगे क्या परिवर्तन होता रहेगा। यही तो एक तरह से आपके ये विकास है। विकास की चुनौतियों की बात करें हम लोग तो विकास की अवधारणा ने बीसवीं सदी के उत्तरार्ध में महत्वपूर्ण सफलता हासिल की है और उस समय एशिया और अफ्रीका के बहुत से देशों ने राजनीतिक आजादी हासिल की थी। अधिकतर देश कंगाल बना दिए गए थे, उनके निवासियों का जीवन स्तर निम्न था, शिक्षा, चिकित्सा और अन्य सुविधाएं कम थी। इन्हें अक्सर अविकसित या फिर विकासशील कहा जाता था। उनका मुकाबला पश्चिमी यूरोप के अमीर देशों और अमेरिका से था। हमारे देश की देख लीजिए, आपने देखा है अंग्रेजों का शासन रहा, जब उन्होंने छोड़ा तो हमारी स्थिति क्या थी। आप लोग भले ही एक तरह से पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल साहब को या गांधी जी को गलत ठहराइए, मैं इसके पक्ष में बिल्कुल नहीं हूं, क्योंकि आप समझिए उसकी परिस्थिति उस समस्याओं में घिरे होने के बावजूद जब कहा जा रहा था कि पांच सौ चौसठ पैंसठ रियासतें थी और बाकी देश कह रहे थे कि भारत कई हिस्सों में बढ़ जाएगा। उस समय एक रखना और एक रख के चलना आगे बहुत एक तरह से समस्या भरा समय था, मुसीबत भरा समय था। उससे निकालना देश को और पूरी आप देखिए एक नया संविधान लिखना और विभिन्न समूह देखने को मिल जाएंगे, विभिन्न धर्म देखने को मिल जाएंगे, जातियों में बटे लोग देखने, फिर भी हम लोग एक बंदे रखिए। आज भी आप देखते हैं कि भले ही आपका प्रधानमंत्री में भरोसा हो या ना हो, आपके अपने सी एम में भरोसा हो या ना हो, आपको कम से कम अपने संविधान पर भरोसा होता है, आपके उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट पर भरोसा होता है आप लोगों को। तो ये सभी दे पाना बहुत मुश्किल बात है। आज के नेताओं को देखिए, मैंने हमेशा बोला है आप लोगों से कि आज के नेताओं और उस समय के नेताओं की में जमीन आसमान का फर्क है, कभी तुलना भी मत कीजिए। अगर आप तुलना करते हैं तो मुझे लगता है कि उस समय के नेताओं की बेइज्जती कर रहे होते हैं। आप लोगों को बायोग्राफी पढ़ा दी गई है ना, उसमें आप जाकर देख सकते हैं कि एक समझिए, आपने देखा होगा शास्त्री साहब के बारे में, हमारे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री साहब के बारे में, उन्होंने अपनी जिंदगी में आप सोचिए कि कहते हैं कि दवा खरीदने के लिए पैसे नहीं थे, इसीलिए उनके घर में एक मौत हो चुकी थी। उसके बाद आप देखते हैं कि प्रधानमंत्री बनने के बाद भी एक कार खरीदने के लिए रुपए नहीं थे, उन्होंने एक ऋण से कार ली, उधार एक तरह से कार ली। उसके बाद आप समझिए कि वो अपने जीते जी उस कार का भी पैसा पूरा अदा नहीं कर पाए। उनके मरने के बाद उनका कार का जो भी बकाया ऋण था उसे माफ कर दिया गया। और आज के अगर सरपंच साहब को देख लीजिए आप लोग, एक एक पंचवर्षीय उसके पास सरपंची आ जाती है, वो अपने सामने फॉर्चूनर खड़ी कर लेता है। तो ये है नेताओं में फर्क। उस समय के हकीकत नेता हुआ करते थे, क्या लालच थी उस समय के नेताओं में आप देखिए। उस समय आप देखिए कि जिनके खेलने खालने की उम्र थी वो भी आपके लिए शहीद हो गए, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु। उन्हें क्या मतलब था? अगर वो सोचते कि हमें अपने परिवार के लिए जीना है, तब भी आप इस समस्या से कभी छुटकारा ना पा पाते। आज जो आप खुले देख रहे हैं ना आजादी, ये इस आजादी के लिए बहुत कुछ गंवाना पड़ा है। ये अलग बात है कि हमारी नजरों में इनकी कोई कीमत नहीं रहती। उन्नीस सौ पचास और उन्नीस सौ साठ के दशक में जब अधिकतर एशियाई अफ्रीकी देशों ने औपनिवेशिक शासन से आजादी हासिल की, यानी कि अंग्रेजों से हासिल की, तब उनके सामने सबसे महत्वपूर्ण काम गरीबी, कुपोषण, बेरोजगारी, निरक्षरता, बुनियादी सुविधाओं के अभाव का की निहायत जरूरत समस्याओं का समाधान करना था। वो यही हर देश में आपको समस्याएं देखने को मिलती। हमारे देश में आपने देखा होगा गरीबी की स्थिति क्या थी, खाद्यान्न की स्थिति क्या थी, बेरोजगारी की स्थिति क्या थी, निरक्षरता की क्या स्थिति थी, और भी जो बुनियादी सुविधाएं हो, शिक्षा का हो, फिर चाहे स्वास्थ्य की व्यवस्था हो, उनकी स्थिति क्या थी। तो इनका समाधान करना ही एक तरह से हमें स्वतंत्रता की बात की जानी चाहिए थी। उन्नीस सौ सैंतालीस में वो छोड़ के चले गए जिस हालत में हम थे, लेकिन हमें इस इन पर एक तरह से सुविधाएं उपलब्ध करानी चाहिए थी। लेकिन आप देखते हैं आज भी आपको गरीबी देखने को मिल जाएगी, बेरोजगारी बहुत बड़े स्तर पर देखने को मिल जाएगी, कुपोषण भी देखने को मिल जाएगा, स्वास्थ्य की स्थिति बिल्कुल गिरी हुई, शिक्षा की स्थिति आप देख सकते हैं। और मुझे लगता है कि शिक्षा और स्वास्थ्य ऐसे दो मुद्दे हैं, अगर इन पर वोट बैंक होती है और राजनीति होती है तो मुझे लगता है कि देश को भी फायदा हो सकता है। आप समझिए दिल्ली के सरकारी स्कूलों का रिजल्ट क्या रहा है, प्राइवेट स्कूलों से बेहतर रिजल्ट रहा है उनका। और किसी को भी जरूरत क्या है, आप गरीब हैं अमीर हैं इससे क्या मतलब है, आपके बच्चों को बेहतर शिक्षा मिलनी चाहिए, स्वास्थ्य व्यवस्था मिलना चाहिए, आप यही तो चाहते हैं। और यही एक देखिए आप लोग आज आपने फ्रांस से राफेल खरीदे हुए हैं, आप खुशियां मना रहे हैं, मुझे नहीं लगता है इसमें खुशियां मनाने वाली कोई बात है। आपके पास पैसा हुआ, आपने खरीद लिया। हमें खुशियां तो उस दिन मनानी चाहिए जब हम खुद इससे तगड़े राफेल बना रहे हुए, समझ रहे हैं, दूसरे देशों को निर्यात भी कर रहे होंगे। इससे क्या होगा कि हमारे यहाँ पैसा भी आएगा। आप सोचिए अगर राफेल से अगर लोग डरते होते, देश डरते होते, तो फ्रांस से दुनिया को डरना चाहिए था, ऐसा नहीं है ना। और आप जब तक शिक्षा नहीं देंगे, अच्छी व्यवस्था नहीं देंगे, तब तक क्या मतलब है इसका। जिसे उनकी बहुसंख्यक आबादी भुगत रही थी। उनका तर्क था कि पिछड़े इसलिए हैं क्योंकि औपनिवेशिक शासन में उनके संसाधनों का उपयोग उनके फायदे के लिए नहीं, उपनिवेशवादियों के फायदे के लिए होता था। स्वतंत्रता के द्वारा भी अपने संसाधनों का उपयोग अपने राष्ट्रीय हित में सर्वश्रेष्ठ तरीके से कर सकते हैं। इस प्रकार अब उनके लिए वैसी नीतियां बनाना संभव था जिनसे वे अपने पिछड़ेपन से उबर सकें और पूर्ववर्ती औपनिवेशिक मालिकों के स्तर को हासिल करने की ओर बढ़ सकें। इस बोध ने इन देशों को विकास परियोजनाएं शुरू करने की प्रेरणा दी है। आप लोग खुद सोच के देख लीजिए, मैं ही पूछता हूं आप लोग, आज आप लोग हिंदू मुस्लिम राम मंदिर मस्जिद पर लड़ते रह गए और पिछड़ते रह गए, और नेता क्या किए, नेता अपनी वोट बैंक की राजनीति करते रहे, वो अपनी रोटियां सेंकते रहे। आप हिंदू हैं मुस्लिम हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आपकी कोई इज्जत नहीं है उनकी नजरों में। एक हमेशा बात याद रखिए, कौन सा नेता आपने देखा है लॉकडाउन में किसी को कोरोना हो गया तो वो वी I P treatment एक तरह से हॉस्पिटल में सुविधा ले रहा था, और आप में हुआ है, आपके परिवार को हुआ तो आपके पड़ोसी ने मदद की है, फिर चाहे वो मुस्लिम है चाहे हिंदू है। और आप सोचिए आप सरकारी हॉस्पिटल में पड़े रहे और मर चुके हैं, और उनकी देखिए कि मैं देखा है कई लोगों को, कि विधायक साहब को देखा है मैंने, कई विधायकों को, कि वो अपने जिले की छोड़िए, अपने विधानसभा की छोड़िए, वो दिल्ली गए हैं इलाज करवाने के लिए। और आज आपको ऐसा कोई नेता मिलेगा जो जनता के लिए एक तरह से जान दे सके? समझ रहे हैं आप लोग, ये फर्क है। इसलिए कहता हूं कि कुछ आप विकास के मुद्दे चुन लिया करिएगा। केरल का मामला ले लीजिए आप लोग, आप जैसे और हम जैसे अंधभक्त नहीं है केरल में, इसीलिए आप देखते हैं महिलाओं की स्थिति देख लीजिए, शिक्षा स्वास्थ्य की स्थिति देख लीजिए, वहां साक्षरता देख लीजिए।
मानव की जो दैनिक जीवनचर्या है उसे भी देख लीजिए, जमीन आसमान का फर्क दिखाई देगा आपको उत्तर पूर्वी भारत, इनसे भारत से बाकी देश राज्य में, उसमें केरल में। ठीक है, विकास की अवधारणा विगत वर्षों में काफी बदली है। आरंभिक वर्षों में जोर आर्थिक उन्नति और समाज के आधुनिकीकरण आधुनिकीकरण के रूप में पश्चिमी देशों के स्तर पर पहुंचने पर पर था। विकासशील देशों में औद्योगिकरण, कृषि और शिक्षा की आधुनिकीकरण एवं विस्तार के जरिए तेज आर्थिक उन्नति का लक्ष्य निर्धारित किया था। उस समय यह माना जाता था कि इस तरह के सामाजिक आर्थिक बदलाव को शुरू करने में केवल राजसत्ता की सक्षम माध्यम है। अनेक देशों में विकास की महत्वाकांक्षी योजनाओं का सूत्रपात किया गया और ऐसा प्रयास विकसित देशों की मदद और कर्ज के जरिए किया गया। एक बात और हमेशा याद रखिए, शिक्षा देखिए, ये स्वास्थ्य व्यवस्था हो, सड़क, बिजली, ये कोई ऐसा नहीं कर रहे हैं एक तरह से आपको देके। और ये मैंने बात कहा है कि वही चोरी जैसी बात हो गई कि मैंने चोरी की और मैं जाके आप लोगों से बोल रहा हूँ कि हाँ मैंने चोरी की है। एक काम बहुत पहले हो जाना चाहिए था। अगर आपने सड़क नहीं दी, बिजली नहीं दी आपने और जल नहीं दिया तो आप लोगों को बहुत पहले कर लेना चाहिए था। बाकी देशों की तुलना देखिए आप लोग, आज अधिकतर सूचकांक आते हैं, कोई भी आप देख लीजिए सूचकांक उठा के, उसमें भारत की स्थिति, भारत की तुलना किन देशों से की जाती है? हमारे पड़ोसियों से। ये तो वही हाल है कि वो हमारा, हम अपनी तुलना एक गरीब से कर रहे हैं, करनी है ही तो अमीर से, अपने से बड़े से करिए ना। आप कह रहे हैं कि हमने काफी तरक्की कर ली है, पाकिस्तान से तुलना क्या करेंगे हम लोग, श्रीलंका से क्या करेंगे हम लोग? और याद रखिए, हम लोग तो अपने पड़ोसियों से भी कई सूचकांक, कई इंडेक्स आते हैं, उसमें पिछड़े हुए मिलेंगे। यहाँ भी एक शर्म वाली बात होनी चाहिए, लेकिन शर्म आती किसे है, ये भी अलग बात है। पचास के दशक से प्रारंभ करते हुए भारत में विकास के लिए पंचवर्षीय योजनाओं की एक श्रृंखला बनी और इनमें भाखड़ा नांगल बांध, देश के विभिन्न हिस्सों में इस्पात संयंत्रों की स्थापना, खनन और उर्वरक उत्पादन और कृषि तकनीकों में सुधार जैसी अनेक बेहद परियोजनाएं शामिल थीं। और याद रखिए उन्नीस सौ पचास की बात की जा रही है, उन्नीस सौ पचास के बाद की। और आप जानते हैं दो हज़ार सत्रह के बाद पंचवर्षीय योजनाएं खत्म कर दी गई हैं। बारहवीं पंचवर्षीय योजना के बाद कोई नई पंचवर्षीय योजना नहीं आई, उसकी जगह योजना आयोग की जगह आप जानते हैं नीति आयोग आ चुका है। ये भी कई बार क्वेश्चंस बन जाता है। उम्मीद की गई कि बहु यह बहुआयामी रणनीति आर्थिक रूप से प्रभावकारी होगी और देश की संपदा में महत्वपूर्ण बढ़ोतरी होगी। यह उम्मीद भी की गई कि इससे बढ़ोतरी से आने वाली संपन्नता धीरे धीरे समाज के सबके सबसे गरीब तबके तक रिसकर पहुंचेगी और असमानता को कम करने में सहायता भी होगी। विज्ञान की ताजा तरीन खोजों को अपनाने और नवीनतम तकनीकों पर काफी विश्वास भी किया गया था। भारतीय प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी संस्थान जैसे जैसी नई शिक्षण संस्थान स्थापित की गए और उन्नत देशों के ज्ञान तक पहुंचने के लिहाज से उनके साथ सहयोग करने को उच्च प्राथमिकता मिली।
यह विश्वास किया गया कि विकास की प्रक्रिया समाज को अधिक आधुनिक और प्रगतिशील बनाएगी और उसे उन्नति के पथ पर ले जाएगी। यह परियोजना भी देख लीजिए, अगर वह परियोजना शुरू हो गई तो हम लोग बर्बाद हो जाएंगे। ये क्या रहती है, इन लोगों की प्रॉब्लम रहती है। कहीं आप देख रहे हैं कि कहीं आप तालाब बना रहे हैं, या कहने का मतलब है कि बड़ा बांध बना रहे हैं, तो वहां आसपास के आप देखेंगे गांव डूब जाते हैं। और ये वो बस्तियां होती हैं जो गरीब होती हैं। एक तरह से आप सोचिए कि जैसे तैसे अपनी जिंदगी का जीवन पूरा चला रहे होते हैं, कर रहे होते हैं गुजर बसर। फिर इन्हें इनकी समस्याओं को भी ध्यान में नहीं रखा जाता है। अभी आपने देखा नर्मदा बचाओ आंदोलन, यही इसी के एक तरह से हो रहा है, परिणाम रहा है कि जब आप उन्हें वहां से विस्थापित कर देंगे, कहीं नई दूसरी वैकल्पिक व्यवस्था नहीं करेंगे, तो वो आंदोलन करेंगे। उनके आंदोलन का कितना प्रभाव रहता है ये तो आप सभी लोग जानते हैं। विकास का जो मॉडल भारत और अन्य देशों द्वारा अपनाया गया है उसकी विगत वर्षों में अधिक बहुत अधिक आलोचना हुई है। इसने विकास के लक्ष्यों और प्रक्रियाओं के बारे में कुछ पुनर्विचार करने के लिए प्रेरित भी किया है। विकास के मॉडल की आलोचनाओं की हम बात करें कि आलोचना क्यों होती है। विकास के आलोचकों को ने ध्यान दिलाया कि बहुत से देशों में जिस तरीके से विकास मॉडल को अपनाया गया है वह विकासशील देशों के लिए काफी महंगा साबित हुआ है। इसमें वित्तीय लागत बहुत अधिक रही है और अनेक देश दीर्घकालिक कर्ज से दब गए हैं। अपने पाकिस्तान को देख लीजिए, पड़ोसी को, चाइना की गोद में जाकर बैठ चुका है। इतना कर्ज ले चुका है कि अब उसे कर्ज भी चुकाने के लिए, मतलब उसका ब्याज भी चुकाने के लिए चाइना से ही कर्ज लेना पड़ रहा है। वही साहूकार जैसी स्थिति है कि एक किसान ब्याज लेता है, मतलब उससे ऋण लेता है, फिर उस ऋण का ब्याज भुगतान करने के लिए साहूकार के पास जाता है। समझ रहे हैं? अफ्रीका अभी तक अमीर देशों के लिए गए से लिए गए भारी कर्ज तले करार रहा है। विकास के रूप में उपलब्ध ही किसी लिए गए कर्ज के अनुरूप नहीं रही है और दरिद्रता और रोगों ने अभी भी महाद्वीप को अपनी चपेट में ले रखा है। अफ्रीका की स्थिति वैसे भी आप लोग जानते हैं कि क्या है। विकास की वह कीमत जो समाज को चुकानी पड़ी है। विकास के इस मॉडल के कारण बहुत बड़ी सामाजिक कीमत भी चुकानी पड़ी है। अन्य चीजों के अलावा बड़े बांधों के निर्माण, औद्योगिक गतिविधियों, खनन कार्यों की वजह से बड़ी संख्या में लोगों का उनके घरों और क्षेत्रों से विस्थापन हुआ है। आप जानते हैं कि नई कोई परियोजना बनाई जाती है तो उसमें जो भी वहां रह रही हो आबादी, उस पर प्रभाव पड़ता है। हो सकता है अच्छा प्रभाव पड़े और हो सकता है कि उन पर गलत प्रभाव पड़े। वही जिस तरह से आपके सिक्के के दो पहलू होते हैं ना, उसी तरह इन पर भी रहता है। जैसे आप देखिए बड़े बांध बना रहे जा रहे हैं, वहां से लोगों को हटाना पड़ेगा तो उन पर भी प्रॉब्लम रहेगी। यहाँ विस्थापन का परिणाम आजीविका खोने और दरिद्रता में वृद्धि के रूप में सामने आया है। अगर ग्रामीण खेतीहर समुदाय अपने परंपरागत पेशे और क्षेत्र से विस्थापित होते हैं तो वे समाज के हाशिए पर चले गए हैं। बाद में वे शहरी और ग्रामीण ग्रामीण गरीबों की विशाल आबादी में शामिल हो गए हैं। लंबी अवधि में अर्जित परंपरागत कौशल नष्ट हो जाते हैं और संस्कृति का भी विनाश होता है। और क्योंकि जब लोग नई जगह पर जाते हैं तो वे अपनी पूरी सामुदायिक जीवन पद्धति को खो देते हैं। ऐसे विस्थापनों ने अनेक देशों में संघर्षों को जन्म दिया है। आप समझिए, कहने का मतलब संस्कृति का ऐसे है कि आप किसी क्षेत्र में रह रहे हैं, उस हिसाब से परंपरा से अपनी जीवन शैली जो भी संस्कृति है जी रहे हैं। आप दूसरे क्षेत्र में जाएंगे तो वहां घुल मिल जाएंगे, वहां संस्कृति आपकी दब जाएगी और खत्म होती दिखेगी। विस्थापित लोगों ने अपनी इस नीति को नीति को हमेशा निष्क्रियता से स्वीकार नहीं किया। आपने नर्मदा बचाओ आंदोलन के बारे में सुना होगा। यह नर्मदा नदी पर सरदार सरोवर परियोजना के तहत बनने वाले बांधों के निर्माण के खिलाफ आंदोलन चला। बड़े बांधों के इन समर्थकों का दावा है कि इससे बिजली पैदा होगी, काफी बड़े इलाके में जमीन की सिंचाई मदद मिलेगी और सौराष्ट्र व कच्छ के रेगिस्तानी इलाकों को पेयजल भी उपलब्ध होगा। बड़े बांधे बांधों के विरोधी इन दावों का खंडन करते हैं। इसके अलावा अपनी जमीन के डूबने और उसके कारण अपनी आजीविका के छिनने से दस लाख से अधिक लोगों के, के विस्थापन की समस्या पैदा हो गई है। इनमें से अधिकांश लोग जनजाति या फिर दलित समुदाय के हैं और देश के अति वंचित समूहों में आते हैं। इसके अतिरिक्त यह तर्क भी दिया गया है कि विशाल जंगली भूभाग भी बांध में डूब गया है, जिससे पारिस्थितिकी का संतुलन बिगड़ेगा। आप देखिए, आपके पास वैकल्पिक व्यवस्था कर सकते थे, इनके लोगों के लिए आप लोग जमीन दूसरी जगह उपलब्ध करवा सकते थे और उन्हें सुविधाएं दे सकते थे। एक और समस्या रहती है इनके पास, आप सोचिए इनके पास अपनी जमीन के भी एक तरह से जो इनके नाम होती है या पट्टे जैसे कहते हैं आप लोग, वो भी नहीं रहते, तो इन्हें विस्थापन करना, इनका हटाना वहां से आसान भी होता है। जब आप देखिए अधिकतर गांव में आप जाएंगे, घर के कोई जमीन के कागज नहीं होंगे उनके पास। अब आप सोचिए वहां वो घर भी आप फोड़ सकते हैं उनका, सरकार कुछ भी कर सकती है। तो ये भी समस्या देखी जाती है और पर्यावरण पर भी बहुत बड़ी एक तरह बुरा प्रभाव देखा जाता है। अभी कुछ समय पहले आपने देखा होगा, जब आपके एक एम पी में जिला है टीकमगढ़, वहां पन्ना पन्ना टाइगर रिजर्व, आप पन्ना जिला सुनते हैं, वहां जब ट्रेन निकाली गई तो पन्ना टाइगर रिजर्व से जा रही थी, तो वहां आपने देखा है कि कितने एक तरह से पर्यावरण को भी नुकसान वहां देखा गया है। बहुत टाइम तक ये फंसा भी रहा पैच, लास्ट में कर भी दिया गया, पास हो गया। विकास की वह कीमत जो पर्यावरण को चुकानी पड़ी, वास्तव में विकास की वजह से अनेक देशों में पर्यावरण को बहुत ज्यादा नुकसान भी पहुंचा है। इसके परिणामों की विस्थापित लोग ही नहीं, पूरी आबादी महसूस करने लगी है। और जब दक्षिणी और दक्षिण पूर्व एशिया में तटों पर सुनामी ने कहर ढाया तो यह देखा गया कि तटीय वनों के नष्ट होने और समुद्री तट के निकट वाणिज्यिक उद्यमों के स्थापित होने के कारण ही नुकसान इतना अधिक हुआ है। आपने भूमंडल के ताप बढ़ने के बारे में जरूर पढ़ा होगा। वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन की वजह से आर्कटिक और अंटार्कटिक ध्रुवों पर बर्फ पिघल रही है। यह बाढ़ लाने और बांग्लादेश एवं मालदीव जैसे निम्न भूमि वाले इलाकों को डुबो देने में सक्षम है। और सबसे बड़ा अभी आपने देखा चिंता का कारण बना हुआ है। अंटार्कटिका पर भी आपने देखा है कि कुछ प्लास्टिक प्रदूषण मिला है। एक तरह से आप कहिए कि प्रदूषण के वहां भी आपको साक्ष्य मिल रहे हैं, वहां तो आबादी भी नहीं रहती है, वहां भी पहुंच रहे हैं, तो एक चिंता का कारण भी बन जाता है, ठीक है। और वैसे भी आप देखिए कि जब आप सोचिए कि बर्फ रखी हुई है फ्रिज में, मान लीजिए आप कुछ पानी रखे हुए, वो बर्फ जम जाता है, बाहर आपने देखा है धूप में रख दीजिए वो पिघल जाएगा। तो औद्योगिकीकरण के कारण आपने देखा है पेड़ भी कटे हैं, उसके कारण आपने देखा है कि एक तापमान भी बढ़ा है। तो तापमान बढ़ेगा तो जो बर्फ के क्षेत्र हैं ये पिघलेंगे, और जो नीचे बसे हुए हैं देश, मालदीव हो गया आपका, फिर चाहे आपका देखेंगे आप लोग की बांग्लादेश हो गया, ये डूबने की भी कगार पर आ जाएंगे, ठीक है। आने वाले दौर में पारिस्थितिकी संकट से हमें हम बुरी तरह प्रभावित होंगे। वायु प्रदूषण एक समस्या है जो अमीर और गरीब में फर्क नहीं करता है, लेकिन संसाधनों के अविवेक उपयोग का वंचितों पर तत्कालिक और अधिक तीखा प्रभाव पड़ेगा। जलावन जड़ी बूटी जल जड़ी बूटी और आहार आदि के रूप में जंगल के संसाधन का अपने गुजारे के लिए विविध प्रकार से उपयोग करने वाले गरीबों पर जंगल जंगलों के नष्ट होने से बहुत बुरा असर पड़ेगा। और नदियों तालाबों के सूखने और भूमिगत जलस्तर के गिरने का अर्थ है कि औरतों को पानी लाने के लिए अधिक दूर चलना पड़ेगा। अभी आपने कुछ समय पहले देखा होगा दिल्ली में किस तरह से वायु प्रदूषण की समस्या, सांस लेने में भी तकलीफ हो रही थी। तो आप समझ सकते हैं कि गरीब है जो, वो इससे ज्यादा सबसे ज्यादा प्रभावित होगा, क्योंकि अमीर है जो कि जिसकी आर्थिक स्थिति अच्छी है वो क्या करेगा कि अपनी सुविधाएं उपलब्ध कर लेगा या अपनी व्यवस्थाएं कर लेगा, लेकिन गरीब इससे नहीं कर पाएगा। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो इन पर जनजाति थी, ये तो पूरी तरह से आप सोचिए वनों पर निर्भर रहते हैं। वन अगर नष्ट होते हैं तो उनकी आजीविका पर भी एक तरह से प्रभाव पड़ेगा, और वन कटेंगे तो आप सोचिए पानी स्तर, जो जल स्तर है वो नीचे गिरेगा। तो इसमें आप देखिए कि महिलाओं पर, जो गांव में रहती हैं महिलाएं, अभी भी मैंने कई जगह देखा है कि वो एक से डेढ़ दो किलोमीटर दूर से पानी ले आती हैं अपने घर। मैंने देखा है, ऐसी कई जगह देखा है मैंने ऐसा, ठीक है। तो ये भी देखने को मिलता है। कुछ समय पहले आप लोग जाइए, तब आप देखते थे कुआं मुंह से भरे रहते थे। कहने का मतलब है कि हाथ से भी आप पानी निकाल सकते हैं, और आज के समय में आप देख लीजिए तो ये फर्क एक तरह से पर्यावरण में हम लोगों ने जो नुकसान पहुंचा है उसी का फर्क एक तरह से परिणाम हमें भुगतना पड़ रहा है। हम विकास के जिस मॉडल का अनुकरण कर रहे हैं वह ऊर्जा के उत्तरोत्तर बढ़ते उपयोग पर बुरी तरह निर्भर है। विश्व में प्रयुक्त ऊर्जा का अधिकांश भाग कोयला या पेट्रोलियम जैसे स्रोतों से आता है, जिनका पुनर् पुनः प्राप्त करना संभव नहीं है। उपभोक्ताओं की बड़ी जरूरतों को पूरा करने में अमेजन के बरसाती जंगलों का विशाल भू भाग उजड़ता जा रहा है। क्या ये अन अनवीकृत संसाधन इतनी मात्रा में है कि विकसित देशों के ही नहीं बल्कि दुनिया भर के लोग समृद्ध जीवन पद्धति अपना सकें? इन संसाधनों की परिमिति प्रकृति को देखते हुए उत्तर नकारात्मक ही होगा। तब आगामी पीढ़ियां क्या होगी? क्या उन्हें हम एक संसाधन रहित पृथ्वी और ढेर सारी समस्याएं सौंपने जा रहे हैं? एक बात आप लोग भी जानते हैं, कोयला हो फिर चाहे आपका पेट्रोल हो, इसे बनने में हजारों लाखों साल लगते हैं और आप सोचिए उपयोग करने में आप लोग बहुत जल्दी उपयोग कर लेते हैं। इसीलिए हाल के समय में आपने देखा होगा कि नवीकरणीय ऊर्जा पर ध्यान दिया जा रहा है, जैसे सूर्य से ऊर्जा प्राप्त करना या फिर आप जल से ऊर्जा प्राप्त करना, पवन द्वारा ऊर्जा प्राप्त करना। ये ऐसे एक तरह से वैकल्पिक विकल्प हैं कि आप समझिए कि जब तक हमारा जीवन रहेगा तब तक मुझे लगता है कि सूर्य रहेगा जब तक हमारा जीवन है, जल भी तब तक है जब तक हम मतलब हमारा जीवन है। जिस दिन जल खत्म हो जाएगी, वायु खत्म हो जाएगी, पवन खत्म हो जाएगी, और कहने का मतलब है सूर्य खत्म हो जाएगा, उस दिन हमारा भी कोई अस्तित्व नहीं रहेगा मुझे लगता है। तो इस तरह की वैकल्पिक व्यवस्थाएं भी की जा रही हैं, क्योंकि एक समय के बाद आप सोचिए पेट्रोलियम और कोयला खत्म हो जाएगा, तब हमें ऊर्जा की जरूरत तो पड़ेगी और आज से ज्यादा पड़ेगी उस समय मुझे लगता है। तो ये वैकल्पिक व्यवस्थाएं भी की जा रही है। हमारा देश काफी इसमें आगे भी चल रहा है। विकास का मूल्यांकन की बात करें अगर हम लोग, यह नहीं कहा जा सकता है कि दुनिया का विकास का नकारात्मक प्रभाव ही पड़ा है। मैंने कहा ना कि सिक्के के दो पहलू होते हैं, उसी तरह आप इसमें भी देखेंगे। ये भी नहीं कह सकते हैं कि विकास का बिल्कुल खराब खराब असर पड़ता है, प्रभाव पड़ता है एक तरह से खराब या बुरा प्रभाव पड़ता है। इसमें आपको दोनों लाभ भी देखने को मिलेंगे और हानि भी देखने को मिलेगी। एक तरह से आप ये आंसर राइटिंग आप करते हैं तो उसमें आप देखते हैं पक्ष भी लेते हैं, विपक्ष भी लेते हैं, आप नीचे मूल्यांकन भी करते हैं। तो उसी तरह ये बात है। कुछ देशों ने अपनी आर्थिक उन्नति की दर बढ़ाने, यहाँ तक कि गरीबी घटाने में भी कुछ सफलता हासिल की है, लेकिन कुल मिलाकर असमानताओं में गंभीर कमी नहीं आई है और विकासशील जगत में गरीबी लगातार एक समस्या बनी हुई है। हमने पहले ही देखा है कि मान लिया गया था कि उन्नति के फायदे नीचे की ओर रिस रिस का समाज के सर्वाधिक निर्धन और वंचित तबकों तक पहुंचेंगे, फलस्वरूप सभी के जीवन स्तर में सुधार आएगा। हालांकि विगत वर्षों में दुनिया में अमीर और गरीब के बीच की दूरी बढ़ती चली गई और किसी देश में उन्नति की दर ऊंची हो सकती है, लेकिन यह आवश्यक नहीं है कि इसका लाभ सबको समान रूप से मिल ही जाए। जब तक आर्थिक उन्नति और पुनर्वितरण साथ साथ नहीं चलते तब तक पहले से समृद्ध लोगों द्वारा लाभ पर कब्जा जमाने की गुंजाइश अधिक रहेगी। कहते हैं ना कि गरीब गरीब होता जा रहा है और अमीर अमीर होता जा रहा है। ये हमारे देश में भी आपको भली भांति देखने को मिलेगी। अपने आसपास भी आप लोग देख सकते हैं। एक तरफ आपको देखने को मिलेगा महल टाइप के मकान बने हुए हैं, एक तरफ आपको झोपड़ी में रहते हुए लोगों लोग देखने को मिलेंगे। एक तरफ लोग खाते हैं खाना और उसके बाद बचा हुआ फेंक देते हैं। जितना उनके लिए आप सोचिए, बगल वालों के लिए देख लीजिए, उसी में से उठा के खाते हैं। तो ये भी आपको देखने को मिलेगा।
यहाँ ये पॉइंट दिया गया, इसे भी देख लीजिए। आगे बढ़ते हैं फिर। कैन सारोविया, जरा कल्पना कीजिए कि आपके घर के पिछवाड़े में एक छुपा हुआ खजाना मिला है। आपको कैसा लगेगा अगर उस खजाने ख, सारे खजानों के सत्ताधारी लोग विकास के नाम पर थोड़ा थोड़ा करके ले जाते हैं। इस विकास का आपके जीवन स्तर या आवास स्थल की उसकी सुविधाओं पर फायदेमंद असर बिल्कुल नहीं पड़ता है। और तो और जो लोग विकास के नाम पर उस खजाने का दावा करते हैं, खजाने की जगह होने के नाते आपके घर पर लगातार उखाड़ पछाड़ करते रहते हैं। क्या यह उन लोगों के प्रति घोर अन्याय नहीं है जिनके घर में खजाना पाया गया है? उन्नीस सौ पचास में नाइजीरिया के अगोनी प्रांत में तेल पाया गया, जिसका परिणाम कच्चे तेल की खोज हुई है और जल्द ही आर्थिक वृद्धि और बड़े व्यापार के दावेदारों ने अगोनी के चारों ओर राजनीतिक षड्यंत्र और पर्यावरण समस्याओं और भ्रष्टाचार का घना जाला बुन दिया। इससे इसने उसी क्षेत्र के विकास की ओर को रोक दिया जहां तेल मिला था। केन सारा विवा जन्म से एक आगोनी वासी थे और उन्नीस सौ अस्सी के दशक में एक लेखक, पत्रकार एवं टेलीविजन निर्माता के रूप में जाने जाते थे। अपने काम के दौरान उन्होंने देखा कि तेल और गैस उद्योग ने गरीबों गरीब आगोनी किसानों के पैरों के नीचे दबे खजानों को लूट लिया और बदले में उनकी जमीन को प्रदूषित और स्वयं किसानों को बेघर कर दिया। सारोविवा ने अपने चारों ओर होने वाली शोषण का प्रतिक्रिया दर्ज की है। सारोविवा ने उन्नीस सौ नब्बे में एक खुले जमीन जमीनी और समुदाय पर टिके हुए राजनीतिक आंदोलन द्वारा अहिंसक संघर्ष का नेतृत्व भी किया है। आंदोलन का नाम था movement for survival of Ogoni people. Ogoni लोगों के अस्तित्व के लिए आंदोलन था। आंदोलन इतना असरदार हुआ कि तेल कंपनियों को उन्नीस सौ तिरानवे तक अगोनी से वापस भागना पड़ा, लेकिन सारोविवा को इसकी कीमत चुकानी पड़ी। नाइजीरिया के सैनिक शासकों ने उसे एक हत्या के मामले में फंसा दिया और सैनिक न्यायाधि न्यायाधिकरण ने उसे फांसी की सजा सुना दी है। सारोविवा का कहना था कि सैनिक ऐसा सेल नामक एक उस बहुराष्ट्रीय तेल कंपनी के दबाव में कर रहे थे जिसे ओगोनी से भागना पड़ा था और दुनिया भर के मानवाधिकार संगठनों ने इस मुकदमे का विरोध किया, सारोविवा को छोड़े जाने का आह्वान किया। विश्वव्यापी विरोध की अवहेलना करते हुए नाइजीरिया के शासकों ने उन्नीस सौ पंचानवे में सारोविवा को फांसी पर चढ़ा दिया गया। सीधी से इस कहानी का एक आप निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि आपका मान लीजिए खेत है, वहां मान लीजिए कि आप कल सोना निकल आया या कुछ भी निकल आया, कीम, कीमत जो जिस जो भी संसाधन है कीमत हो उसकी, तो क्या करेंगी कंपनियां, राष्ट्रीय कंपनी जो बड़ी कंपनियां होंगी वो आपके कब्जा कर लेंगी और सरकार उनका साथ दे तो तो उनके लिए और आसानी हो जाएगी और आपको उसका ना तो फायदा मिल रहा है और जो भी उसमें एक तरह से खाद्यान्न होता था, जो भी फसल उगाते थे वो भी आपकी नष्ट हो चुकी है, वो भी आपकी तितर बितर कर देंगे वो लोग। तो यही यहाँ भी देखा गया है।
इस बात को अब उत्तरोत्तर अधिक स्वीकृति मिल रही है कि विकास की व्यापक अवधारणा को अपनाने की जरूरत है। आर्थिक उन्नति पर अत्यधिक ध्यान देने से अनेक प्रकार की समस्याएं ही नहीं बढ़ी हैं, आर्थिक उन्नति भी हमेशा संतोषजनक नहीं रही है। इसलिए विकास को अब व्यापक अर्थ में ऐसी प्रक्रिया के रूप में देखा जा रहा है जो सभी लोगों के जीवन की गुणवत्ता में वृद्धि करे। यदि विकास की ऐसी प्रक्रिया को समझा जाए जिसका लक्ष्य लोगों के जीवन की गुणवत्ता में वृद्धि हो, तो यह तर्क दिया जा सकेगा कि विकास को केवल आर्थिक उन्नति के सूचक सूचकांक की दर के जरिए मापना अपर्याप्त और कई बार भ्रामक भी हो सकता है। अब विकास को मापने के वैकल्पिक तरीके खोजे जा रहे हैं। इसी प्रकार का एक प्रयास मानव विकास प्रतिवेदन, जिसे संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यू एन डी पी द्वारा वार्षिक तौर पर विकसित किया जाता है, जिसे आप लोग मानव विकास रिपोर्ट भी कहते हैं। ये कौन जारी करता है? संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम। इस प्रतिवेदन में साक्षरता और शैक्षिक स्तर, आयु संभावना और मातृ मृत्यु दर जैसी विभिन्न सामाजिक संकेतकों के आधार पर देशों का दर्जा निर्धारित किया गया है और इस उपाय को मानव विकास सूचकांक कहा जाता है। इस अवधारणा के अनुसार विकास को ऐसी प्रक्रिया होना चाहिए जो आधिकारिक लोगों को उनके जीवन में अर्थपूर्ण तरीके से विकल्पों को चुनने की अनुमति दे और इसकी पूर्व शर्त है कि आहार, शिक्षा, स्वास्थ्य और आश्रय आश्रय जैसी बुनियादी जरूरतों की पूरी हो पूर्ति हो। इसे बुनियादी आवश्यकता पर आधारित दृष्टिकोण भी कहा जाता है। रोटी, कपड़ा, मकान, गरीबी हटाओ या फिर बिजली या सड़क, पानी जैसे लोकप्रिय नारे इस भावना का संप्रेषण करते हैं कि बुनियादी जरूरतों की पूर्ति के बगैर किसी व्यक्ति के लिए गरिमामय जीवन गुजारना और अपनी इच्छाओं की पूर्ति करना असंभव है। अभाव अथवा वंचनाओं से मुक्ति की ही किसी व्यक्ति की पसंदगी और इच्छाओं की पूर्ति की कुंजी है। इस विचार से यदि लोग भोजन या आश्रय के अभाव में भू भूख या ठंड से मरते हैं अथवा बच्चे विद्यालय जाने के बजाय काम कर रहे हैं, तो यह देश के अविकसित होने का ही सूचक है। हमारे देश में देख लीजिए, हम लोग विकासशील देशों में शामिल हैं, यानी कि विकसित देशों की सूची में हम लोग शामिल नहीं है। अब दक्षिण अफ्रीका में आप जाइए, अविकसित देश देखने को मिल जाएंगे। एक कारण क्या है आप लोग, यही मेन कारण है एक तरह से। आप सोचिए किसी व्यक्ति के एक परिवार को आप लोग ले लीजिए, छोड़िए देश को, दुनिया को छोड़िए, आप लोग एक परिवार को ले लीजिए, मान लीजिए वो बिल्कुल गरीब है, उसके यहाँ पांच से छह बच्चे पैदा हो चुके हैं, उनके पास स्वास्थ्य की सुविधा नहीं है, शिक्षा की सुविधा नहीं है। उसके बाद आप देखिए वो लोग कितना महीने का कमा लेंगे। आपने देखा होगा आसपास, आपने देखा होगा कि चार से पांच हजार रुपये में भी लोग काम कर रहे हैं महीने के लिए। सुबह आठ बजे जाते हैं दुकान पर, शाम को आठ बजे लौट के आते हैं। और एक तरफ आप देखिए इंजीनियर हो गया, फिर चाहे आपका कोई डॉक्टर हो गया, उसे देख लीजिए आप लोग, क्योंकि उसे सुविधा मिली हुई है, शिक्षा मिली हुई है, उसे स्वास्थ्य की व्यवस्था मिली हुई है, उसे उसे बेहतर खाना मिला हुआ है, भोजन मिला हुआ है, तो उसकी देखेंगे एक दो घंटे काम करेगा और लाखों रुपए कमाएगा। तो यही एक तरह से विकास होना चाहिए। विकास को विकास को इन जो भी आधार हैं इन्हें भी ध्यान में रखते हुए होना चाहिए विकास, जो भी जिस भी क्षेत्र में हो।
तो आप सोचिए जब आप वो परिवार है उसे अगर सभी सुविधाएं मिली हुई थी, वो बेहतर जिंदगी जी रहा होता, उसे किसी के सामने हाथ जोड़ने की भी जरूरत ना होती। तो ये भी बात। विकास की वैकल्पिक अवधारणा। अध्याय के पहले हिस्से में विकास के उस मॉडल की कुछ सीमाओं की चर्चा की गई है जिनका अनुसरण अब तक किया गया है। इसके लिए मानव और पर्यावरण दोनों के लिए लिहाज से भारी कीमत चुकानी पड़ी है। विकास नीतियों के कारण जो कीमत चुकानी पड़ी है उसका और विकास के फायदे का फायदों का वितरण भी लोगों के बीच असमान रूप से हुआ है। अधिकतर देशों में विकास की ऊपर से नीचे की रणनीति अपनाई गई, अर्थात विकास की प्राथमिकताओं व रणनीतियों का चयन और परियोजनाओं के वास्तविक कार्यान्वयन के सभी फैसले आमतौर पर राजनीतिक नेतृत्व और नौकरशाही के उच्चतर स्तर पर होते हैं। और जिन लोगों के जीवन पर विकास योजनाओं का तत्काल असर पड़ता है, आमतौर पर उनकी तनिक भी सलाह नहीं ली जाती है। ना तो सदियों से हासिल उनके अनुभवों और ज्ञान का उपयोग किया जाता है, ना ही उनके हितों का ध्यान रख, रखा जाता है। यह लोकतांत्रिक देशों के लिए भी उतना ही सच है जितना तानाशाहों तानाशाही के अधीन देशों के लिए। यहाँ सीधा सा कहने का मतलब ये कहा जा रहा है कि कोई भी परियोजना आ रही है, आप मान लीजिए आपके यहाँ कोई बांध बना रहा है, तो आप उस क्षेत्र में रह रहे हैं तो आपको ज्यादा उसके बारे में ज्ञान होगा। लेकिन क्या किया जाता है कि आपकी कोई सलाह नहीं ली जाती है। आपके विधायक जी और ऊपर का जो भी प्रशासन रहता है वो मिलके क्या करता है, बना देता है बांध, जो भी परियोजनाएं होती लागू कर देती है। उसकी एक तरह से नुकसान कैसे भुगतना पड़ता है आम जनता को। एक तरह से आप देखिए रोड बन रहा है, ठीक है, वहां से हजार पेड़ काटे जा रहे हैं। एक विकल्प आपके पास ये भी तो है कि आप उन्हें हजार की जगह सौ पेड़ लगा दीजिए दूसरी जगह। दुनिया में इतनी जगह पड़ी हुई है, तो पर्यावरण संतुलन भी बना रहेगा, ठीक है। तो ये भी प्रॉब्लम है। क्या है, ये भी प्रॉब्लम है। इस तरह विकास परियोजनाओं से फायदा उठाने वाले सत्ताधारी तबकों द्वारा तैयार और लागू प्रक्रिया बन जाता है और इसने न्यायपूर्ण और टिकाऊ विकास के बारे में वैकल्पिक तरीके से सोचने और आगे बढ़ाने की बढ़ाने की जरूरत को रेखांकित किया है। इस प्रक्रिया में अधिकार, समानता, आजादी और न्याय और लोकतंत्र जैसे गंभीर मुद्दे उठाए गए हैं। इस भाग में हम हकीकत करेंगे और इन धारणाओं से विकास विमर्श के संदर्भ में कैसे नए अर्थ शामिल कर लिए गए। और याद रखिए, जब आपने देखा होगा कि लोकतंत्र का मतलब क्या होता है कि सबकी सलाह ली जाए, सबकी एक तरह से वहां जो भी रह रहा उससे भी तो पूछा जाए। यहाँ क्या पूछ रहा है, चिंतन मंथन। नवीनतम मानव विकास रिपोर्ट से मानव विकास सूचकांक के बारे में सूचना चार्ट और तालिका एकत्रित करें। कक्षा में विभिन्न समूह बनाकर नीचे दिए गए विषयों पर चर्चा विषयों पर एक प्रस्तुत विषयों पर एक प्रस्तुति करें। एक बात और याद रखिए आप लोग, आपने देखा होगा संगठन हो फिर चाहे आपकी ये रिपोर्टें हो, प्रीलिम्स में हर साल क्वेश्चन पूछा जाता है और इन रिपोर्ट का आप लोग उपयोग आंसर राइटिंग में भी करते हैं। जब आप निबंध लिख रहे हैं तब भी आप करते हैं।
तो इसलिए आपके संगठन सभी कवर करवा दिए गए हैं। उनके द्वारा जो भी आपकी रिपोर्ट जारी की जाती है उन्हें भी आपका कवर करवा दिया गया है। महत्वपूर्ण संगठनों के नाम से प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है और सभी संगठन डले हुए हैं। अगर आपको लगता है कि कोई संगठन छूटा हुआ है तो उसे बताइएगा, उसे भी हम लोग कवर कर लेंगे। मानव विकास सूचकांक में भारत का बदलता हुआ स्थान, अपने पड़ोसी देशों की तुलना में भारत का स्थान, मानव विकास सूचकांक के विभिन्न पहलू और हर एक में भारत का स्कोर, भारत की मानव विकास सूचकांक के आंकड़ों की आर्थिक वृद्धि के आंकड़ों से तुलना करो। अब बात करते हैं अधिकारों के दावे की। हमने गौर किया है कि विकास के अधिकांश फायदों को ताकतवर लोगों ने कैसे हथिया लिया है। विकास की कीमत अति दरिंदों और आबादी के असुरक्षित हिस्से को चुकानी पड़ी है। एक तरह से आपको भुगतान करना पड़ा है उसका और फायदा उसका कोई और उठा रहा है, चाहे यह कीमत परिस्थिति तंत्र में पारिस्थितिकी तंत्र में नुकसान की वजह से हो या फिर विस्थापना विस्थापन या आजीविका खोने की वजह से हो। एक मुद्दा यह भी उठाया गया है कि प्रभावित अब आबादी कुल मिलाकर किन संरक्षणों का दावा राज्य और समाज से कर सकती है। क्या लोकतंत्र में लोगों को यह अधिकार है कि उनके जीवन को प्रभावित करने वाले निर्णयों में उनसे सलाह ली जाए? क्या लोगों को आजीविका का अधिकार है जिसका दावा वे सरकार से अपनी आजीविका के स्रोत पर खतरा पैदा करने पैदा होने पर कर सकती है? एक दूसरा मामला है कि नैसर्गिक संसाधनों पर अधिकार का, क्या समुदाय नैसर्गिक संसाधनों का के उपयोग के परंपरागत अधिकारों का दावा कर सकते हैं? यह विशेष रूप से आदिवासी और आदिम समुदाय पर लागू होता है, जिनका सामुदायिक जीवन और पर्यावरण के साथ संबंधित विशेष प्रकार का होता है। यहाँ नाजुक मामला यह भी है कि नैसर्गिक संसाधन किनके हैं, क्या ये स्थानीय समुदाय के हैं या संबंधित राज्य के या फिर पूरी मानवता के साझे संसाधन है। अगर हम संसाधनों को संपूर्ण मानवता का समझते हैं तो मानवता में आगामी पीढ़ी भी तो शामिल है। लोकतांत्रिक व्यवस्था का काम जनसमूह के विभिन्न तबकों की प्रतिस्पर्धात्मक मांगों को पूरा करने के साथ साथ वर्तमान और भविष्य की दावेदारियों के बीच संतुलन कायम करना भी है। एक तरह से आप कहिए कि कहीं भी कुछ कोई भी योजना चलाई जा रही है, परियोजना चलाई जा रही है, उसमें मुझे लगता है कि एक तरह से आपको उस तबके की राय भी जान लेना चाहिए जो जिसके लिए आप बना रहे हैं। वही हाल है कि आप संसद में बैठ के कानून बना रहे हैं कोई, और उस कानून में उन लोगों को शामिल ही नहीं कर रहे हैं जिनके लिए वो कानून बनाया जा रहा है, तो उसका क्या प्रभाव पड़ेगा, नुकसान होगा फायदा होगा, ये तो उन्हीं से पूछेगा। ठीक है, यहाँ कुछ पॉइंट है, इसे भी देख लीजिए। पर्यावरणवाद, मुझे नहीं लगता है कि इन NCERT में कोई ऐसा भी शब्द है आपका जो आपको समझाना पड़े। आप देखिए खुद अपने आप से पढ़िए आप लोग और आसानी से समझ में आ जाएगी। आपने अक्सर प्रदूषण, अपशिष्ट प्रबंधन, टिकाऊ विकास, दुर्लभ प्राणियों का संरक्षण और भूमंडलीय तापन जैसे शब्द सुने होंगे। ये पर्यावरण आंदोलन के पसंदीदा शब्द हैं जो प्राकृतिक संसाधनों और पारिस्थितिकी तंत्र को बचाने में कारगर होते हैं। पर्यावरणविदों का कहना है कि मानव को पारिस्थितिकी के सुर से सुर मिलाते हुए जीना सीखना चाहिए और पर्यावरण में अपने तत्कालिक हितों के लिए के लिए छेड़छाड़ करना बंद करना चाहिए। उनका मानना है कि पृथ्वी का इस सीमा तक उपयोग उपभोग रहा है और प्राकृतिक संसाधनों को इस तरह नष्ट किया जा रहा है कि हम आने वाली पीढ़ियों के लिए केवल उजाड़ धरती, जहरीली नदियों और प्रदूषित हवा को छोड़ जाएंगे। पर्यावरण की जड़ें औद्योगिकीकरण के खिलाफ उन्नीसवीं सदी में विकसित हुए विद्रोह में देखी जा सकती हैं। आजकल पर्यावरण आंदोलन एक विश्वव्यापी मामला बन गया है और इसके गवाह दुनिया भर में फैले हजारों गैर सरकारी संगठनों बहु बहुत सी ग्रीन पार्टियां हैं। कुछ आन कुछ जाने माने पर्यावरण संगठनों में ग्रीन पीस और world wide wild life fund शामिल है। भारत में भी हिमालय के वन क्षेत्र को बचाने के लिए चिपको आंदोलन का जन्म हुआ। ऐसे समूह पर्यावरण उद्देश्यों को की रोशनी में सरकार को औद्योगिक एवं विकास नीतियों को बदलने के लिए दबाव डालने का प्रयास कर रहे हैं। तो ये पर्यावरण की प्रॉब्लम भी देखी जा रही है। और ये आप भी तो देखिए, अगर हमारे पूर्वजों ने हमारा ध्यान ना रखा होता और उन्होंने इसी तरह से इतनी मतलबी एक तरह से लालच से अगर पेड़ खत्म किए होते, पर्यावरण को नुकसान पहुंचाया होता, तो क्या आज हमें मिल रहा होता? समझ सकते हैं आप लोग। तो इसे तो संपोषणीय विकास करते हैं, संपोषणीय विकास, ठीक है, कि मतलब सबका विकास हो और आने वाली पीढ़ी को भी ध्यान में रखना चाहिए। एस डी जी इंडेक्स आप सुनते होंगे। अब बात करते हैं लोकतांत्रिक सहभागिता की। आपको कितनी बार कहा गया है कि अपनी भलाई के लिए आपको माता पिता या शिक्षक की बात माननी मानने जैसी कुछ चीजों करनी चाहिए, और क्या ऐसी बातों पर अपने खुद को यह कहता महसूस किया है कि अगर इसमें भलाई है तो इसका फैसला स्वयं मुझे करने दें। लोकतंत्र और तानाशाही के बीच तानाशाही के बीच यही अंतर है। लोकतंत्र में संसाधनों को लेकर विरोध या बेहतर जीवन के बारे में विभिन्न विचारों के द्वंद्व का हल विचार विमर्श और सभी के अधिकारों के प्रति सम्मान के जरिए होता है। इन्हें ऊपर से थोपा नहीं जा सकता है। इस प्रकार अगर बेहतर जीवन हासिल करने में समाज का हर व्यक्ति साझेदार है तो विकास की योजनाएं बनाने और उसके कार्यान्वयन में तरीके ढूंढने में भी हर एक व्यक्ति को शामिल करने की जरूरत है। दूसरे की बनाई योजना का अनुसरण करने, योजना तैयार करने और भागीदार होने में फर्क है। पहला, अगर दूसरे आपके लिए अच्छी नीयत से भी योजनाएं बनाते हैं तब भी आपकी विशेष जरूरतों से अवगत होने की उनकी गुंजाइश कम है। दूसरा, निर्णय प्रक्रिया में सक्रिय भागीदारी अधिकार संपन्न भी बनाती है। लोकतंत्र में आप देखते हैं यही एक तरह से मेन उसका आधार भी है कि आप सोचिए कि कोई भी अगर काम हो रहा है तो उसके विरोध में आप धरना प्रदर्शन भी कर सकते हैं, और लोकतंत्र में यही होता है। तानाशाही में तानाशाही का सीधा सा मतलब है, देखिए, और एक और बात हमेशा याद रखिए, लोकतंत्र और राजतंत्र में ऐसा नहीं कि जहां लोकतंत्र है वहीं जीवनचर्या मतलब जीवन, व्यक्तियों की जीवन बहुत बेहतर हो सकता है। कई जगह आप देखेंगे राजतंत्र होगा फिर भी बेहतर रहेगा। मान लीजिए आपका राजा है जो भी, वो आपके बारे में अपने परिवार से ज्यादा सोचता हो, परिवार छोड़िए उसके लिए आप ज्यादा महत्व रखते हो, तो हाँ आप लोगों को ज्यादा महत्व दिया जा रहा होगा। और दूसरी तरफ हमारे देश में देख लीजिए, नेताओं को अपने ले लीजिए, वो अपने परिवार को ज्यादा देखते हैं और आपको कम देखते हैं। तो इससे अच्छा राजतंत्र होगा नहीं होगा। और आज आप देख रहे हैं कि आप, लेकिन लोकतंत्र में क्या रहता है कि आपको धरना प्रदर्शन इस तरह के आंदोलन करने की छूट होती है। बाकी आप पड़ोसी चीन में देख लीजिए, कोई भी काम हो रहा है, कोई भी उद्योग धंधे लगना है, अगर उसका प्रभाव समाज पर भी पड़ रहा है तो वहां अगर कोई धरना प्रदर्शन कर रहा है तो उसे मार दिया जाता है। तो ये भी आपको देखने को मिलेगी। लोकतंत्र और विकास दोनों का सरोकार आम बेहतरी हासिल करना है। सवाल यह है कि सबकी बेहतरी किसमें है, इसका निर्धारण कैसे हो। लोकतांत्रिक देशों में निर्णय प्रक्रिया में हिस्सा लेने के लोगों के लोगों के अधिकार पर जोर दिया जाता है। भागीदारी सुनिश्चित करने का एक प्रस्तावित रास्ता स्थानीय विकास योजनाओं के बारे में निर्णय स्थानीय निर्णयकारी संस्थाओं को लेने देना। और याद रखिए, मुझे लगता है कि अगर गांधी जी कुछ समय के लिए और रहते, जैसा कि आप सभी जानते हैं उन्नीस सौ अड़तालीस में उनकी डेथ हो जाती है, उन्हें मार दिया जाता है। अगर वो रहते तो उन्नीस सौ, जब आपका संविधान उन्नीस सौ पचास में पूरी तरह से लागू हुआ, उसी समय एक तरह से आपके संविधान में पंचायतों को संवैधानिक दर्जा मिल चुका होता है, जो आप देखते हैं तिहत्तर चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा दिया जाता है। क्योंकि आप समझिए कि आपकी पंचायत स्थानीय मुद्दे क्या है, आपके आपके गांव में समस्या क्या है, इसका समाधान किसके पास है, इसकी जानकारी किसके पास होगी, सरपंच साहब के पास और आपके विधायक के पास। आपको विधायक के बाद आप देखेंगे संसद साहब होते हैं। तो इसीलिए पंचायतों का गठन किया गया कि स्थानीय जो भी मुद्दे हैं उन्हें देखे और उनका लिख के विवरण दे और वो सुविधाएं उपलब्ध कराए। लेकिन ये अलग बात है कि सरपंच साहब आप देखते हैं कोई व्यवस्था नहीं इस तरह की। एक पंचायत की मैं ही उदाहरण देता हूं आप लोगों को। मैंने देखा है वहां की, मैंने खुद आर टी आई डाली है उसमें, मैंने देखा है कि उसमें आप सोचिए वृद्धा वृद्धा पेंशन आती है, जो विधवा पेंशन आती है, जो आप देखिए आवास की बात कर लीजिए, फिर चाहे आप शौचालय की बात कर लीजिए, आधे से अधिक लोग इससे वंचित हैं। और जो लोग लाभान्वित हो रहे हैं वो उनकी स्थिति ठीक है, और वो लाभान्वित इसलिए हो रहे हैं क्योंकि उनके पास पैसा था सचिव साहब को देने के लिए, सरपंच साहब को देने के लिए। अगर हर कोई अपना कर्तव्य समझे और कर्तव्य जो उनका है उसे निभाए तो देश में नब्बे से पंचानवे परसेंट मैं कहता हूँ समस्याएं खत्म हो सकती हैं। ठीक है, तो ये देखने को मिले।
स्थानीय निकायों के अधिकार और संसाधन बढ़ाने की वकालत इसलिए भी की जाती है। इससे दो चीजें सुनिश्चित होती हैं। एक तो इसका अर्थ यह हुआ कि लोगों को अत्यधिक प्रभावित करने वाले मसलों पर लोगों से परामर्श किया जाना चाहिए और समुदाय को नुकसान पहुंचा सकने वाली परियोजनाओं को रद्द करना संभव होना चाहिए। दूसरा यह है कि योजना बनाने और नीतियों के निर्धारण में संलग्नता से लोगों के लिए अपनी जरूरतों के मुताबिक संसाधनों के उपयोग उपयोग की भी गुंजाइश बनती है। सड़क कहाँ बने, स्थानीय बसों और मेट्रो का मार्ग कौन सा हो, मैदान या विद्यालय कहाँ पर हो, किसी गांव को चेक डैम की जरूरत है या फिर इंटरनेट कैफे की, इस तरह के फैसले उन्हें लोगों द्वारा किए जाने चाहिए। और एक बात और हमने मैं उस समय भी कही थी कि आप सोचिए अगर स्थानीय प्रशासन और स्थानीय सरकार जो भी गवर्नमेंट है, अगर ये दोनों मिलकर काम करें तो कोरोना वायरस से बेहतर निपटा जा सकता है। और मैं उस समय भी बोल रहा था, आज भी बोल रहा हूं कि कोरोना वायरस इतनी बड़ी संख्या में ना फैलता अगर अच्छी तरह से अगर पंचायतों ने, प्रशासन ने, जो भी अधिकारी हैं उन्होंने अच्छा अच्छी सहभागिता की होती और अच्छी तरह से अपना काम कर्तव्य निभाया होता। आप सोचिए बाहर से अगर कोई आ रहा है, गांव जा रहा है, तो सरपंच साहब इतना तो कर सकते थे कि आप उनके लिए क्वारंटीन की व्यवस्था कर सकते थे, उन्हें विशेष सुविधा भी उपलब्ध करा सकते थे, उन्हें अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसे भी उनका भी समाधान कर सकते थे। इसमें कोई एक लोग की, एक भी व्यक्ति की जान भी नहीं जा सकती थी। लेकिन आप देखते हैं हकीकत जग जाहिर है कि आपके यहाँ के नेताओं की, जिन्हें आप चुनते हैं, जिन्हें आप रक्षक समझते हैं, वही भक्षक निकल आते हैं। तो ये समस्या अलग है। और आप याद रखिए, आंसर राइटिंग जब भी करते हो तो ये नकारात्मक, भले आपको मालूम है कि ये गलत है, फिर भी उसके बारे में बड़े बैलेंस बनाकर लिखा करिएगा, ठीक है, क्योंकि आप आप अच्छी तरह से जानते हैं क्या हालत है किसकी। आप समझिए कितनी भी योजना आ जाए, जब स्थानीय सबसे निचले तबके तक नहीं पहुंचेगी उसका फायदा क्या रहेगा। अभी आप, मैंने देखा एमपी, आपका एमपी स्पेशल पढ़ा रहा था, हाँ बता देता हूँ आपका MP special MP G के जो भी है सामान्य ज्ञान, उसे mppsc को ध्यान में रखते हुए कवर करवा दिया गया है। तो सभी आपकी देखिए प्लेलिस्ट सूची में एक बार जाकर जरूर देख लीजिए, आप लोग बहुत मटेरियल दे चुका हूँ, मुझे नहीं लगता है कि इसके बाहर आपका एक भी क्वेश्चन से जाने की उम्मीद हो, ठीक है। तो उसमें आपने देखा होगा कि हजार योजनाएं बनाई गई हैं एमपी में लोगों के लिए, लेकिन मैंने वहां हकीकत देखा तो आप सोचिए निचले तबके तक एक योजना के बारे में उसे मालूम नहीं है, ठीक है, ये देखा जाता है। कुछ लोगों ने तर्क दिया है कि विकास का वर्तमान मॉडल ऊपर से नीचे का है और लोगों को विकास का पात्र मानने की ओर लक्षित है। यह मान लेता है कि हमारी समस्याओं का समाधान का सर्वोत्तम तरीका एक और केवल तरीका एक और केवल एक ही है। इस प्रक्रिया में लोगों की पीढ़ियों से संगठित ज्ञान और अनुभव की अनदेखी ही हो सकती है। विकास की विकेंद्रीकृत और पद्धति परंपरागत और आधुनिक स्रोतों से मिलने वाली तमाम तरह की तकनीकों के रचनात्मक तरीके से इस्तेमाल को संभव बनाती है। अब बात करते हैं विकास और जीवन शैली की। तो विकास का वैकल्पिक मॉडल विकास की महंगी और पर्यावरण की नुकसान पहुंचाने वाली प्रौद्योगिकी से संचालित सोच से सोच से दूर होने की कोशिश करता है। विकास को देश में मोबाइल फोनों की संख्या अत्याधुनिक हथियारों या कारों की बढ़त आकार से नहीं बल्कि लोगों की जीवन की गुणवत्ता से नापा जाना चाहिए, जो उनकी प्रसन्नता, सुख, शांति और बुनियादी जरूरतों के पूरा होने में झलकती है। एक तरह से आप सोचिए कि वो नायक मूवी आप लोगों ने देखी होगी, सुनील शेट्टी है, सुनील नहीं अनिल कपूर है उसमें, वो कहते हैं हमने टीवी की सुविधा उपलब्ध कराई जब सी एम का इंटरव्यू लेता है। मुझे लगता है कभी कभी मूवियां मतलब सच भी बताती हैं। वो मूवी मुझे लगता है कि आज के नेताओं की हकीकत बता रही है। तो आप सोचिए कि कई घर में आपको देखने को मिलेगी खाने के लिए खाना नहीं है, वहां आप विकास की बात कैसे कर सकते हैं। आज आप कई लोगों के पास देखेंगे तीन से चार पांच छह फोन होते हैं, हर सुविधा होती है। दूसरे की तरफ आप देखिए कि फोन की सोच छोड़िए, वो फोन छूना भी नहीं उन्हें मिल पाता है, खाने के लिए खाना नहीं तो वो कहाँ आगे बढ़ पाएंगे। तो मुझे लगता है कि विकास का पैमाना होना चाहिए प्रसन्नता, सुख, शांति और बुनियादी जरूरतों को। आप देखिए अमेरिका, बाकी देखो विकसित देशों की कोई भी सूची उठा के देख लीजिए और उनके बारे में सर्च करिए, विकसित देशों की एक तरह से पैमाना क्या है, तो यही रखा जाएगा। ठीक है, और सूचकांक आप देखिए, जो भी सूचकांक आएगा उसमें यही देश आगे मिलेंगे, नॉर्वे, स्विट्जरलैंड, फिनलैंड, यही आपको टॉप पर देखने को मिलेंगे। यहाँ लोगों की दैनिक जीवनचर्या भी काफी अच्छी है। ठीक है, एक स्तर पर प्राकृतिक संसाधनों को संरक्षित रखने और ऊर्जा के फिर से प्राप्त हो सकने वाले स्रोतों का यथासंभव उपयोग करने के प्रयास किए जाने चाहिए। और वर्षा जल संचयन और सौर और जैव गैस संयंत्र, लघु पनबिजली परियोजना, जैव कचरे से खाद बनाने हेतु कंपोस्ट गड्ढे बनाने आदि इस दिशा में संभव प्रयासों के कुछ उदाहरण हैं। वैसी गतिविधियों को स्थानीय स्तर पर लागू करना और इसलिए लोगों की अधिक संलग्नता आवश्यक होनी चाहिए। बड़े सुधार को प्रभावी लाभ बनाने के लिए बड़ी परियोजनाएं ही एकमात्र तरीका नहीं है। बड़े बांधों के विरोधियों ने छोटे बांधों की वकालत की है, जिनमें बहुत कम निवेश की जरूरत होती है और विस्थापन मामूली होता है। एक छोटे बांध स्थानीय आबादी के लिए अधिक फायदेमंद हो सकता है। आप अपने क्षेत्र में देख लीजिए, देखिए आप लोग क्या करेंगे, आप लोग जहां भी इस तरह की पहाड़ी है, एरिया है, वहां आप लोग एक डैम बना सकते हैं। उससे क्या रहेगा कि पानी जल स्तर भी आपका ऊपर उठा रहेगा और आपके पशुओं के लिए भी फायदा रहेगा, आपके लिए भी फायदा बने रहेगा। बड़े बांध से अच्छा है कि इस तरह के छोटे छोटे बांध बनाइए, इसमें भी ये भी देखा जा सकता है। देखिए विकल्प हो सकता है इसका। आप देखेंगे कि खाद आप लोग यूरिया खाद उपयोग करते हैं या भी कोई भी रासायनिक खाद उपयोग करते हैं, उससे क्या रहते हैं कि फसल की मतलब उत्पादन तो बढ़ जाता है, लेकिन उसकी जो गुणवत्ता होती है वो नीचे गिर जाती है। तो आप देसी खाद का उपयोग कर सकते हैं। आप समझिए कि आप सोचिए कि बल वर्षा जल संचयन, यानी कि कहने का मतलब है कि जब वर्षा हो रही है तो आप गड्ढे खोद कर उसे संचित कर सकते हैं। इसका क्या होगा कि जल स्तर में भी बढ़ाव देखने को मिलेगा।
और आप पन बिजली की पानी के द्वारा बिजली उत्पन्न करिए, इससे कोयला और ये पेट्रोलियम पर कम ध्यान दीजिए। इससे क्या रहेगा कि पर्यावरण को भी काफी फायदा मिलेगा। यहाँ कुछ पॉइंट है, इसे भी देखिए। यह चित्र नर्मदा घाटी के डोम खेड़ी गांव की सत्याग्रह का है। सरदार सरोवर बांध के निर्माण के कारण नर्मदा के पानी से ने घाटी में बाढ़ की स्थिति पैदा कर दी है। नर्मदा बचाओ आंदोलन के सत्याग्रहियों ने बढ़ते हुए पानी का सामना करने का निश्चय किया। जब पानी खतरनाक तरीके से बढ़ा और कार्यकर्ताओं के कंधों तक पहुंच गया तब सरकार ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। इस विवाद के बारे में और अधिक जानकारी एकत्रित करें और बड़े बांधों के गुणों गुण दोषों पर चर्चा कीजिए। क्या सरदार सरोवर बांध पानी की कमी की समस्या को हल करने का सही तरीका है? क्या कार्यकर्ताओं द्वारा इस सरकारी योजना का विरोध करना न्यायोचित था? एक बात और हमेशा याद रखिए आप लोग, गलत कुछ नहीं है। आप समझिए कि आप अगर कुछ काम कर रहे हैं तो उसका जो खराब एक तरह से हानि समस्या है उसमें जो उसे समाधान कर दीजिए। अभी आपने देखा है आपके देश में कई किसान आंदोलन हुए, कई बिल लाए गए, अध्यादेश लाए गए थे, उसके बाद अधिनियम बना दिए गए। अध्यादेश कहने का मतलब ये होता है कि राष्ट्रपति को जब लगता है कि जरूरी है तब वो आर्टिकल एक सौ तेईस के तहत आपका एक दो तीन के तहत अध्यादेश लाता है, उसे लेकिन आगे पास करवाना पड़ता है राज्यसभा लोकसभा में। तो आप देखिए कि उसके बाद विरोध प्रदर्शन हुए। सरकार के पास एक ऑप्शन था कि किसानों को भरोसे में लेते, उसके बाद ये काम करते रहते, लेकिन सरकार ने अधिकतर मामले में ऐसा दूर दूर तक कुछ नहीं किया है। ठीक है, ऐसा ही इनके साथ कर सकते हैं। आप कोई बांध बना रहे हैं तो उनके जो विस्थापित हो रहे हैं लोग, उनके लिए आजीविका का दूसरा साधन उपलब्ध करा दीजिए, दूसरी जगह उन्हें उतनी जमीन दे दीजिए, उनकी जो भी समस्याएं हैं उनकी सुन लीजिए। कोई किस लिए विरोध करेगा? आपके परिवार में कोई समस्या है तो आप परिवार समस्या है तो आप सबकी सुन लीजिए, उनका समाधान कर दीजिए, समस्या खत्म हो जाएगी। आप कहें तानाशाही चलाएं आप लोग तो और उग्र हो जाएंगे वो लोग, तो ये भी देखने को मिलता है। इसी के साथ साथ हमें अपने जीवन स्तर को बदलने बदलकर उन साधनों की आवश्यकताओं को भी कम करने की जरूरत है जिनका नवीकरण नहीं हो सकता, यानी कि जिनका एक तरह से पर्यावरण पर भी नुकसान पड़ता हो। और नवीकरण का मतलब होता है नया साधन। जैसे नवीकरणीय ऊर्जा का देखते हैं आप लोग तो विकल्प में आ जाता है क्या, सौर ऊर्जा, जल ऊर्जा, पर्यावरण ऊर्जा। ठीक है, यह एक पेचीदा मसला है क्योंकि ऐसा लग सकता है कि लोगों के से निम्नतर स्तर का जीवन जीने के लिए कहा जा रहा है। इसे चैन की उनकी आज़ादी में कटौती भी माना जा सकता है। जीवन जीने के वैकल्पिक तरीकों की संभावनाओं पर बहस करने का मतलब अच्छे जीवन की वैकल्पिक दृष्टि को खोलकर स्वतंत्रता और सृजनशीलता की संभावना बढ़ाना भी है। ऐसी किसी नीति के लिए देश भर के लोगों और सरकार के बीच बड़े पैमाने पर सहयोग की जरूरत होगी। इसका अर्थ होगा कि ऐसे मामलों पर निर्णय लेने के लिए लोकतांत्रिक तरीका अपनाया जाए। अगर हम विकास को किसी आज़ादी में बढ़ोतरी की प्रक्रिया के रूप में देखते हैं और लोगों को निष्क्रिय उपभोक्ता भर नहीं मानकर विकास लक्ष्यों को तय करने में सक्रिय भागीदार बना मानते हैं, तो वैसे मसलों पर सहमति तक पहुंचना संभव है। इस प्रक्रिया में अधिकार, स्वतंत्रता और न्याय की हमारी अवधारणा का भी विस्तार होता है। आप लोगों से भी यही कहूंगा मैं कि देखिए आप लोग कभी भी बर्थडे होता है, आपका जन्मदिन होता है, मैंने देखा है कि आप लोग हजार लाखों रुपए खर्च कर देते हैं। इससे अच्छा है कि आप लाखों रुपए खर्च करिए, इसमें कोई बात गलत बात नहीं है, लेकिन आप एक भी काम करिए, आप लोग एक दो पेड़ भी लगा दीजिए। एक दिन में आपने लाख रुपए खर्च कर दिए, कौन देखने आया है? लेकिन दूसरी जगह आप पेड़ लगाएंगे तो मुझे लगता है कि वो जब तक पेड़ रहेगा तब तक आपकी याद जरूर रहेगी। ठीक है। उन्नी देख, मैं एक नया फोन मोबाइल फोन लाई हूँ, ये रंगीन स्क्रीन नए गेम्स वाला जरूरत मॉडल है, ये तो बढ़िया है, लेकिन तुमने कुछ महीनों पहले ही तो एक नया फोन लिया था, उसे क्या हुआ? अरे वह तो पुराना मॉडल था, इसलिए मैं मैंने उसे फेंक दिया है हूँ। लेकिन क्या तुम जानती हो कि इससे कितना आक्षरण योग्य इलेक्ट्रॉनिक कचरा पैदा होता है? हमारा कच्चा पर्यावरण आज तो समस्या झेल रहा है, वह बद से बदतर होती रहती है। ये भी आप लोगों ने एक अच्छी प्रॉब्लम मतलब समस्या बताई है। और याद रखिए आप लोग जब कहते हैं कि शॉर्ट नोट्स बना के पढ़ना चाहिए NCERT, और कई टीचर आप देखते हैं कि पढ़ा देते हैं आपको, तो मुझे लगता है कि वो अच्छी बात नहीं है। कम से कम एक से दो बार आपको NCERT की या कोई भी बुक है आपकी, उसकी शक्ल तो देख लेना चाहिए, उसके बाद आप पढ़ते रहिए शॉर्ट नोट्स बना के। आप कभी भी अगर एक से दो बार बुक्स को पढ़ लेंगे तो आपको मालूम चल जाएगा कि कौन से शॉर्ट नोट्स बना रहे हैं, उसमें आपको तथ्य शामिल करना है कौन से नहीं। अब आप सोचिए ये चित्र थोड़ी आपको दिखाई जाती है यहाँ, ठीक है। तो ये भी आप लोग किया करिए। लास्ट में निष्कर्ष आपका जो बताया था, मूल्यांकन एक तरह से है। विकास का विचार विचार बेहतर जीवन की कामना से जुड़ा है। यह बहुत ही सशक्त काम कामना है और बेहतरी की उम्मीद मानवीय कार्यों की संचालन शक्ति है। इस अध्याय में हमने देखा है कि समृद्धि पाने के व्यापक रूप से स्वीकृत विचारों की कैसी आलोचनात्मक छानबीन हुई है और विकास के अधिक न्यायपूर्ण, टिकाऊ और लोकतांत्रिक मॉडल के लिए बहुस्तरीय खोज जारी है। इस प्रक्रिया में राजनीतिक सिद्धांतों की समानता, लोकतंत्र और अधिकार जैसी संकल्पनाओं की पुनर्व्याख्या हुई है। विकास के लक्ष्यों का अनुसरण करने के दौरान उठे मसले बताते हैं कि हमारे चयन की का बाकी मनुष्य और दुनिया के अन्य जीवों पर क्या प्रभाव पड़ता है, और इसलिए हमें अपने को व्यापक ब्रह्मांड ब्रह्मांड का अंग ही समझना चाहिए, क्योंकि हमारी नीति आपस में जुड़ी हुई है और साथ ही मेरा कार्य दूसरे पर ही नहीं भविष्य की मेरी संभावना पर भी असर डालता है। इसलिए हमें सतर्कता से चुनाव करना चाहिए, अपनी वर्तमान जरूरतों का ही नहीं दीर्घकालिक हितों का भी ध्यान रखना चाहिए। एक तरह से आपको इस सीधा मैं कह हूँ यहाँ तो आपको ऐसे नेता को चुनना चाहिए जो आपके कम से कम बच्चों का भविष्य चुने, इसे इस परिप्रेक्ष्य में भी ले सकते हैं। और मुझे लगता है कि आज आप विकास का मॉडल समझ चुके होंगे कि असल में विकास होता क्या है, ठीक है, और आपके नेता क्या करते रहते हैं वो अलग विकास है। ये क्वेश्चंस दिए गए, इन्हें भी आप लोग देखते रहिएगा। इसकी पी डी एफ भी आपकी टेलीग्राम पर डाल दी गई। इसके साथ ये बुक्स आपकी कंप्लीट हो जाती है। राजनीतिक सिद्धांत Political theory कंप्लीट कर दी जाती है। इसमें आपके दस चैप्टर थे। कक्षा ग्यारहवीं में ही आपकी दूसरी बुक भी है जिसे आप लोग भारत का संविधान कहते हैं, और सिद्धांत और व्यवहार के नाम से आपकी है। इसे भी हम लोग बहुत विस्तार से बात करेंगे और सभी आपकी ट्वेल्थ तक खत्म करवा दूंगा बहुत जल्दी। लेकिन इतना है कि देखिए टाइम तो लगता है, अब मेरे पास इतना पूरा टाइम नहीं है कि चौबीस घंटे आपको दे दें, इसलिए आपको टेलीग्राम पर सभी पी डी एफ डाल दी गई हैं, वहां से आप लोग डाउनलोड करके पढ़ते रहिए। और कहीं भी आपको लगता है कोई शब्द नहीं समझ में आ रहा है तो उसका बताइए, उसे मैसेज भेजिए, मैं कंप्लीट कर दूंगा, समझा दूंगा। लेकिन आप कहें कि पूरी बुक्स में कहीं मुझे ऐसा कोई शब्द ही नहीं मिलता है। लोकतंत्र के बारे में पहले ही हम लोग बात कर चुके हैं, स्वतंत्रता के बारे में आपने देखा है शुरू में बात कर चुके हैं, सामाजिक न्याय हो, अधिकार हो, सबके बारे में विस्तार से बात कर चुके हैं। और बार बार मुझे लगता है उनकी परिभाषा देना अच्छी बात भी नहीं है। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं आगे हम लोग।